नमस्कार निशामदुलिका.com में आपका स्वागत है आज हम मिल्क पाउडर केसर बर्फी बनाएंगे यह बर्फी दो कलर में होगी और बहुत ही स्वादिस्ट बर्फी होगी बहुत सारी जगे मावा नहीं मिलता तो बर्फी को मिल्क पाउडर से बनाये जाता है और मिल्क पाउडर से बनी बर्फी उतनी ही स्वादिस्ट होती है जितनी कि मावा से बनी बर्फी होती है तो आईए milk powder केसर बर्फी बनाना शुरू करते हैं इसके लिए हमने दो जगें ingredient लिये हैं एक जगें हम milk powder से साधा बर्फी बनाएंगे और दूसरे color के लिए milk powder से केसर डाल करके केसरी बर्फी बनाएंगे तो पहले हमने ये एक cup milk powder लिया है आदा cup powder चीनी है एक चौथाई cup unsalted butter है और चार टीबिल स्पून दूद ले लेंगे और केवरा essence दूसरे ingredient हमने आदा cup milk powder लिया है एक चौथाई cup powder चीनी है दो टीबिल स्पून unsalted butter दो टीबिल स्पून दूद और तीस चैलीज धागे केसर की milk powder केसर बर्फी बनाने के लिए सबसे पहले हम white milk powder बर्फी बना करके तयार करेंगे पैन में हम सबसे पहले यह butter डाल देंगे बटर हम घर में निकाला हुआ ले सकते हैं या dairy से ले आएं यह जो दूद है हमें केसर बर्फी जो बनानी है उसके लिए हमने इसको थोड़ा सा गरम कर लिया है हलका गरम और इसने हम केसर के धागे डाल करके रख देते हैं तो यह अपना अच्छे तरीके से कलर छोड़ देगे butter melt हो गया है इसमें हम यह दूद डाल देंगे और यह milk powder भी डाल देंगे और अच्छे तरीके से चलाते रहेंगे आग धीमी रखेंगे और चलाते समय भी यह धियान रहे जो हमारी कल्ची है वह बिल्कुल कड़ाई में नीचे तक milk powder को चलाती रहे हमने powder चीनी भी मिला दिये और बिल्कुल इसको लगातार हम चलाते रहें जैसे ही चीनी मेल्ट हो गई है मिश्रन पतला होने लगा है इसे हमें लगातार जल्दी जल्दी कल्ची से चलाते हुए और अच्छा सा गाड़ा होने तक पकाना है यह दो तीन मिनिट में अच्छा गाड़ा मिश्रन बनके तयार हो गया है गैस बंद कर देते हैं और मिश्रन में केवडा एसेंस की हम एक दो ड्रॉप डाल देंगे केबडा एसेंस की जगह इलाइची पाउडर डाल सकते हैं या फिर बिना एसेंस के या बिना इलाइची पाउडर के साधा मिस्रन से साधा बर्फी बना सकते हैं तो यह हमारा मिस्रन कफी गाड़ा हो गया है और हमने प्लेट में घी लगाकर इसको चितना कर लिया है अब हम इ दूमज के नीचे थोड़ा से घी लगाकर के हम वर्फी को ऊपर से प्लेन कर लेंगे और हम इसको चारो तरफ से एक जैसा कर लेंगे यह वर्फी को जमने देते हैं और हम कैसर वाली वर्फी बनाकर तयार करें तो यह हमने कैसर केसर का दूद बनाया था केसर दूद में डाल के रखी थी वो कढ़ाई में डाल लेते हैं और यह बटर भी हम इसी में डाल के दूद और गरम कर लेते हैं केसर के दूद और बटर को अच्छे जरिके से गरम कर लिया है दोनों मिल गए है लेकिन केसर का कलर थोड़ा सा हलका आता है अगर हम इसमें बिल्कुल थोड़ा सा food color डाल दें, जो केसर food color आता है, yellow food color तो बर्पी का color बहुत जाले अच्छा आएगा, तो हम थोड़ा सा इसमें color डाल दें, बस इतना काफी है, बहुत ही काम, और अब हम इसमें milk powder और powder chain, डाल देंगे, और सबको mix करते हुए लगातार चलाते हुए धीमी gas पर पकाएंगे, चलाते समय बिल्कुल धिहान रखना है, कि हमारी कल्ची कड़ाई के तले तक जाते हुए चलने चाहिए, और देखिए, चीनी melt हो रही है, और हमारा मिस्टर पतला होता दिखाई दे रहा है अब हम इसे चलाते हुए धीमी gas पर ये थोड़ा सा गाड़ा हो लेता किसे हम पकाएंगे, मिस्टर काफी गाड़ा हो गया है, हमारी बर्फी जम जाएगी, गैस बंद कर देते हैं, अब हम इस केसर मिस्टर को इसी साधा प्लेन बर्फी की परत के उपर जमाएंगे, और खी वली चम्मच से, चम्मच के बैक में थोड़ा घी लगा हो, इसके सहारे से हम इसे पूरा बर्फी को हम चारो तरफ से एक जिसा कर देंगे, और अगर हम इतनी बड़ी हमारी ट्रे है, जिसमें कि ये लेयर एक बरावर पैल जाती है, तो हमें किनारे भी सही करने की ज किनारों से बन जाते हैं, मिस्टरण को भी इसके उपर पूरा प्लेन करके जमा दिया, और अब हम इसे जमने देते हैं, इसके बाद हम इसे पीसे में काट लेंगे, ये बर्फी हमारी जम करके तयार हो गए है, और इसे हम पीसे में काट लेते हैं, तो पीसे अपने हिसाफ स चोटे बड़े जैसे आप चाहें वैसे कर सकते हैं इस तरीके से हम मिल्क पाउडर चॉकलेट बर्फी बना सकते हैं यानि जो हमने दूसरा मिश्रन केसर डाल के पकाया था उसमें हम कोकोवा पाउडर डाल करके पका लेंगे तो वो चॉकलेट वाला मिश्रन बन जाएगा और केसर की जिएके चॉकलेट वाला मिश्रन प्लेन मिश्रन के उपर डाल करके जमा दे तो हमारी मिल्क पाउडर चॉकलेट बर्फी बन करके तयार हो जाएगी इसी तरीके से milk powder पिस्ता बर्फी बना सकते हैं तो हम अपने अलग-अलग स्वाद में और अलग-अलग flavor में ये बर्फी बना करके तयार कर सकते हैं और इस बर्फी को फ्रिज में रख करके 10-12 दिन तक खाया जा सकता है बर्फी बनाना बहुत आसान है बस बनाते वक्त इतना सा ध्यान रखना है गैस हलकी हो और चलाते वक्त आपका ध्यान और कहीं नहीं हो सिर्फ बर्फी के उपर यानि हाथ लगाता चलता रहना चाहिए बहुत ही अच्छी बर्फी बन करके तयार होती है इस बर्फी को आप किसी भी त्योहार पर बनाईए या जब भी आपका मिठाई खाने का मन हो तब बना करके खाईए और अपने अनुभव निशामदलिका.com पर शेयर कीजिए एक बार फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ और मेरे चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कीजिए